V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
नाराजगी तेजस्वी जी के बारे में कि आप बात ही नहीं करना चाहते हैं उनके बारे में?
नहीं, मुझे नहीं, मुझे मुझे किसी की नाराजगी नहीं है।
हम्म।
लालू यादव जी के साथ हम इक्यासी से है ना, मुलायम सिंह जी के साथ भी हम इक्यासी बेरासी के साथ, हमने तो सीखा है मुलायम सिंह जी से।
अब तो लालू,
लालू यादव जी के साथ तो विपक्ष का नेता तिरासी में, चौरासी से हम हैं, और विपक्ष के नेता बनाने से लेकर के मुख्यमंत्री में ग्यारह विधायकों के साथ लालू यादव जी के साथ हम लोग थे नब्बे में, इंडिपेंडेंट एमएलए को लेकर के थे और जनसंघ भी था।
ये तो सब जानते हैं, आप, आपके बारे में सब जानते
तो हम तो लालू यादव जी का रेस्पेक्ट अंतिम सांस तक करते रहेंगे। उनकी इज्जत मेरे लिए बिल्कुल पिता की तरह है और वो रहेगा, उसमें कोई बहस नहीं है। आप उस, उस उसको क्यों मुद्दे में लाते हो? अब मैं जो बार बार आप चर्चा किसी बात का आप करते हो, मिल करके गठबंधन का काम करेंगे ना, तेजस्वी जी हो या पप्पू यादव हो, हम लोग मिल के ही ना कोई हिस्सा बनेंगे, जोड़ेंगे। वो भी गठबंधन के लिए काम कर रहे हैं, हम भी गठबंधन के लिए काम कर रहे हैं, तो हम दोनों मिलकर के वो अपने हिस्से का काम कर रहे हैं, मैं अपनी जिम्मेदारी और अपने कर्तव्यों पर चल रहा हूं।
आप ही ने कहा था, नहीं नहीं पप्पू जी आपने ही कहा, पप्पू जी हमारा सवाल सुन लीजिए, आप ही ने एक बार कहा, जहाँ तक मुझे याद है, आप कहिएगा मुझे, कि सब कुछ सीखा तेजस्वी यादव ने लालू जी से, सिर्फ धैर्य नहीं सीखा।
देखिए, मैं एक बात आपको बता दूं, इक्यानवे के बाद जन्म लिए दोनों बच्चे और उनको लालू यादव की एक अच्छी विरासत मिली, काम करने का दो दो बार डिप्टी सीएम में मौका मिला, काम करने का प्रयास भी किया। अभी लंबे रास्ते हैं और उन्हें अनुभव के साथ वो अपने आप को और भी परिवर्तन करेंगे। मैं समझता हूँ अखिलेश जी ने अपने मुलायम सिंह जी के साथ पहली बार अखिलेश जी ऑस्ट्रेलिया से आए थे, मुझे वो दिन याद है,
फिर पप्पू, पप्पू जी मैंने तेजस्वी जी के बारे में पूछा,
डिफेंस मिनिस्टर थे। सर सुनिए ना मेरी बात, तो अपने अनुभव और साइकिल के साथ और जो सरकार चलाने की अखिलेश जी को अनुभव हुआ, तो उन्होंने एक अपनी शालीनता दिखाई ना, पेशेंस है, ठीक है। मुलायम सिंह जी का संघर्ष भी आगे अखिलेश जी को, अब यदि ऐसे बरबोलापन मुख्यमंत्री और ऐसे ऐसे लोग उतावलेपन वाले रहेंगे तो अखिलेश जी लड़ने और मरने का भी जज्बा आगे आ जाएगा उनको। तो समय, टाइम, पर्सन, प्लेस, वे,
सवाल तो तेजस्वी जी को लेकर था।
तो वे उनको भी तो टाइम, पर्सन, प्लेस और वे समझा देगा ना, वो समझेंगे।
लालू यादव जी को चौहत्तर के पहले कर्पूरी ठाकुर जी, चौधरी चरण सिंह, देवी लाल जी, सब आप।
मतलब आप जो इतना घुम, पप्पू जी घुमा जो रहे हैं उसका मतलब सीधे कह देते धैर्य नहीं है।
अच्छा एक बात बताइए, क्वेश्चन मुद्दा एक ही है कि और भी मुद्दे हैं?
अरे सारे मुद्दे हम पूछ रहे हैं, आप घुमा रहे हैं ना जलेबी की तरह, इसीलिए मैं पूछ रहा हूं।
मैंने मैंने कहा कि वक्त के साथ उनको अनुभव होगा और वो बेहतर करना चाहिए।
उधर से कहा क्या जा रहा है कि पप्पू जी के पास ही धैर्य नहीं है, उनको तो कहा गया था दूसरी जगह से लड़ लीजिए।
अच्छा अच्छा एक बात बताइए, मैं स्वीकार कर लेता हूं मेरे पास धैर्य नहीं है। जिस देश में गठबंधन के अलावा कोई चुनाव लड़ने को तैयार नहीं हो और दो ही गठबंधन से लोग चुनाव लड़ता हो, तीसरा कोई लड़ने की हिम्मत पैदा नहीं करता हो, वहां दो दो सीट छोड़ करके हम यदि पूर्णिया निर्दलीय लड़ने की तैयारी किए तो आप सोच सकते हैं कि इस देश में एक आदमी विपरीत परिस्थिति में कोई निर्णय लेता है। जैसे कोरोना में आप सब लोग घर में सोए हुए थे, आप लोग कोरोना से डर रहे थे, अमिताभ बच्चन से लेके सब ताली थाली बजा रहे थे, पढ़े लिखे जितने लोग हैं न, अरे भैया सुनिए ना, पुरानी बात, आप लोग कौन पढ़ल लिखल लोग थे, हमको तो आश्चर्य है, आप लोग पर तरस आता है, दया आता है।
ये तो बहुत पुरानी बात हो गई है।
जैसे इस देश का प्रधानमंत्री दया की भीख मांगता रहता है हमेशा, और जब भीख मांगेगा तो गंगा के किनारे चल जाता है वो स्टीमर पर, और एंकर भी वही दो तीन ठो रहता है।
अरे पप्पू जी, पप्पू जी आप कह रहे हैं आपको कोरोना में लोगों ने देखा, आपने चुनाव में गए और चुनाव में तो फिर हार गए आप, उसके बाद चुनाव हुआ, फिर चुनाव में हार भी गए आप,
जी भैया एक बात बताओ, अंबेडकर साहब कितने बार चुनाव लड़े थे?
फिर आप वहां चले गए अंबेडकर साहब के पास।
फिर वही बात, आप, आप बात तो भाई मुलायम सिंह जी अस्सी में हार गए थे, मुलायम सिंह जी अस्सी में हार गए और हमसे शरद यादव जी भी हारे।
मैं बात करता हूं यहाँ कि आप चले जाते हैं कहीं और। कोरोना का जिक्र आपने किया पप्पू जी।
हम चार बार इंडिपेंडेंट एमपी बने हैं और इस देश में एक बार इंडिपेंडेंट एमपी बनने में लोगों को पेट में दर्द होती है, आप उसको भूल गए।
पप्पू जी
हम नब्बे में, नब्बे में मेरी उम्र साढ़े इक्कीस साल थी, हम एमएलए बन गए, बाईस साल में हम एमपी बन गए। और जब पूरी दुनिया कोरोना डरा रही थी तो हम पूरा देश दुनिया के कोरोना को अकेले डरा रहे थे, तो आप वो भूल जाते हैं।
आप पांच पांच बार हैं। नहीं नहीं आप पांच पांच भाई ता, इसीलिए तो आपकी बात काम पे तालियां बज रही हैं।
अरे भैया काम पर ताली बजे ना बजे, ताली से लोगों को एक्सप्रेशन थोड़ी आता है, इंस्पायर थोड़ी होता है।
हम्म अच्छा, समय थोड़ा कम है।
ये उनकी फीलिंग है और मैं उनके सेंटिमेंट को रेस्पेक्ट करता हूं, लेकिन हमारे, हमारी जो प्रिंसिपल, हमारी जो आइडेंटिटी है और उस आइडियोलॉजी के लिए हमारा लक्ष्य तय है।
उस लक्ष्य में जब पूर्णिया की बात हो रही थी तो आप भी तो धैर्य रख लेते, बातचीत कर लेते। आप तो सांप बिच्छू वाली कहानी जाके बताने लगे। तीन महीना पहले यादव महासभा में किसी ने तेजस्वी के जिंदाबाद के नारे लगाए, आप मंच से उतर गए। आप तो पहले से भूमिका बना रहे थे।
अरे मुझे तो समझ में नहीं आता है आपको कहाँ से ये बात समझ में नहीं आई। मधेपुरा में हम तो कभी यादव महासभा और क्षत्रिय महासभा, हम तो सर्वहारा और सर्वधर्म संभव वाले लोग हैं। हम जहां से पूर्णिया में चुनाव लड़ते हैं वहां तो यादव है ही नहीं, डेढ़ लाख यादव है, आप पूछते क्यों नहीं है? हम चार बार वहां से एमपी बने हैं।
यादव तो मधेपुरा में है साढ़े छह लाख, सात लाख के यादव लगभग पाटलिपुत्रा में है, पौने छह लाख अररिया में है, यादव तो सुपौल में है, यादव छपरा में है।
तो पूर्णिया के
हम हम जहां से पूर्णिया से लड़ रहे हैं वहां साढ़े चार लाख लगभग मुसलमान है, लगभग पौने चार लाख के लगभग दलित है और लगभग पौने सात लाख के लगभग मुसलमान है। अत्यंत पिछड़ी जाति के लोग हैं वहां।
किसी के नारे पर आपको इतनी नाराजगी क्यों हो जाती है?
हमें तो समझ में नहीं आता कि वहां नारे की तो कोई बात ही नहीं थी।
जिंदा
वहां एक परसेप्शन था और एक आइडियोलॉजी थी कि हमको कैसे जाति जनगणना के सवाल पर यादव पढ़े लिखे लोगों का मूव क्या होना चाहिए और आरक्षण का क्या मीटर है, इस पर चर्चा थी। स्टालिन ने तब तक आरक्षण को प्रोटेक्शन, सुन लीजिए सर, और तब तक जाति जनगणना की बात ओबीसी की आ चुकी थी और ओबीसी में यादव सत्रह परसेंट वहां है, उसमें यादवों की जो भूमिका है उस पर एक परिचर्चा थी। उसमें हमें समाज में अन्य जातियों के सम्मान को, उसके अधिकार और उस उसके विचारों को रेस्पेक्ट करते हुए मंडल कमीशन के बाद समाज में किनको आरक्षण का लाभ मिला, आर्थिक, शैक्षणिक और सामाजिक रूप से किनको नहीं मिला, इस पे चर्चा थी। और वो उस चर्चा में पप्पू यादव की भागीदारी थी। वहां जब एक नारा लगना लगातार शुरू हुआ, मैंने कहा कि मैं भी जिंदाबाद कर रहा हूं और वहां तेजस्वी जी जिंदाबाद नहीं हो रहा था। फिर आप अपने को सुधार लीजिए, लालू यादव जी जिंदाबाद हो रहा था, लालू जी जिंदाबाद हो रहा था और मैंने कहा मैं भी लालू यादव जिंदाबाद करता हूं, मुझे मुलायम सिंह जिंदाबाद करने में क्या दिक्कत है भाई?
हमने वीडियो वीडियो देख लिया मैंने। अच्छा एक बात मैं अब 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 एक एक आखिरी सवाल, अब जब यहाँ लखनऊ तक आ गए, रायबरेली अमेठी घूम गए, बगल में अयोध्या राम मंदिर दर्शन करने जा रहे हैं?
अच्छा एक बात बताइए,
जी,
राम को जो लाया है हम उन्हीं को लाएंगे। अब हमारे भी राम और शिव कृष्ण को पप्पू लाने लगे, सुनिए ना सर, और राम को उंगली पकड़ के चलाने लगिएगा तो हमको लगा एक दिन सोचे हम, भैया जिस दिन से शंकराचार्य जब बोला ना कि ये बिना नक्षत्र के मंदिर का उद्घाटन हो रहा है, तो हम किसी से पूछे कि हम मानते नहीं हैं, हम आनंद मार्गी हैं, हम साधना करते हैं, आध्यात्मिक आदमी हैं, डेस्टिनी को मानते हैं।
हम तो दर्शन की बात पूछ रहे थे। हम्म। पप्पू जी मुझे लग रहा है यूपी आके बदल गए, आप साफ गोई से बात करने वाले जलेबी की तरह घुमा रहे हैं आप।
तो राम भैया अच्छा एक बात बताइए, तो राम तो मेरे भीतर है और राम का पूरा कैरेक्टर पप्पू यादव के आचरण में है। हम राम के कैरेक्टर से जीने वाले लोग हैं, हम राम के कैरेक्टर को बेचने वाले नहीं हैं।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
राम का कैरेक्टर है पप्पू का। जब तक जिंदा हूं हर गरीबों का आंसू पोंछता रहूंगा इस दुनिया में। मेरा एक ही लक्ष्य है, दूसरा कोई लक्ष्य नहीं।
V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।